दोस्तो क्या आपको पता है अरे संजु बाबा पहले बताने तो देते तो दोस्तो मैं कह रहा था कि आपको पता है अगर आपने किसी को email भी तो उस email को आप वापीज भी बूला सकते है मैं आपको आपको ऐसे और दस बताना मतलब टोटल ग्यारा जी मेल का कम प्रोड़क्टिव कर सकते अगर आप इनकी तरह डेली जी मेल का यूज करते अपने ओपीस में तो वही यह ग्यारा प्रोड़क्टिव टीप्स आपको ज़रू पता हो ने जिआ का टाइम सेव करने वा टिप्स नमबर वन जिसमें मैं आपको बताने वालाओ कि अगर आपको एक email बार-बार लिखना होता है आपके clients के लिए आपके धेर सारे clients की list या email list आपके पास है और उन्हें आपको एक email बार-बार भेजना है तो आपको बार-बार copy-paste करना पड़ता है तो ये सब करने के जरूत नहीं आप templates create कर सकते Gmail के अंदर और इन templates की मज़से आपका काम fast कर सकते कैसे करना स्क्रीन के ओपर देखते हैं तो आइए Gmail के templates यूज़ करने के लिए एक scenario समझ लेते हैं जैसे यहाँ पर मुझे मेरे students से बार-बार email आते कि how do I get my certificate certificate कैसे download होगा Learn more pro website की उपर तो यह जहाँ पर इसका solution यह कि मुझे क्या करना पड़ता है यह email मैं open करूंगा फिर मैं यहाँ पर reply button क्लिक करके यहाँ पर सटपिके download कैसे होगा उसकी information पूरी की पूरी यहाँ पर जहाँ पर मैंने type करके रखी copy paste करूंगा और same button क्लिक कर दूँगा तो यहाँ पर मुझे बार- option जो दिखाए दे रहे है ना right corner में right top right corner में यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको बहुत सरे और भी tab मिलेंगे जिसमें आपको जाना होगा advance की उपर look at here advance right यहाँ पर क्लिक कीजिए तो मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ और भी options आएंगे जिसमें हमें इस पर ध्यान देना है templates की उपर और templates को हम करेंगे यहाँ पर enable जो कि आपको दिखाई दे रहा है मैं enable कर चुका हूँ और यहाँ नीचे आपको save changes करने पड़ेंगी जो भी आप changes करते हो वो यहाँ से आप save करोगे save changes बटन पर मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हू और दुबारा मैं भी inbox में जाता हूँ जिसको भी मुझे reply देना है जैसी email को reply देना था मैं reply में जाओंगा पहले पहले इसे मैं यहाँ पर email टाइप कर लूँगा पूरा पूरा जो भी मुझे reply देना है और उसके बाद यहाँ पे दिखिए यह जो delete button दिख रहा है na delete button recycle bin का C के बाज़ो में आपको तीन डॉट दिखाए दे रहे more options इसे हम ellipses के दे रहे तो यहाँ पे जाए more options में और templates में जाकर यहाँ पे save draft as a template करके option आपको मिल रहा है यहाँ पे आप click करके save new template पे click easy and इसको क्या नाम देना है वो आपकी उपर है तो यह मैं रखना चाहता अब इस mail को में send कर दूँगा वैसे तो इसको send कर देना है मुझे reply कर दिया मैंने अब जैसी दूसरे email पे मैं जाता हूँ उसे open करता हूँ और reply button पे जाता हूँ तो यहाँ पे मुझे face से दुबारा पेश करने की ज़रूरत नहीं यहाँ पे मैं जाओंगा templates मुझे directly how do I get certificate की नाम का template मिलेगा जैसे मैं इस पर click करूँगा यह देखिए यह यहाँ पर पुरा load होगा यहाँ से मैं send button पर click कर सकता हूँ बार बार मुझे copy और paste करना जरूरी नहीं है या फिर मैं इस template को delete करना चाहता हूँ या कुछ नया save करना चाहता हूँ तो एड कर सकते हैं delete भी कर सकते हैं और template का use क्या होता है आपको भी समझाओगा tips no.2 यह भी interesting tips है इसमें मैं आपको बताओ कि अगर आपको कल सुबह office में late आना है और आपको लगता है कि यार सुबह 9 बजए एक client को mail जाना चाहिए तो आप इसे schedule करके रख सकते है Gmail के schedule feature से जहा अगर schedule करके रखा है तो यह schedule option आपको तभी भी use हो सकता है जब आपका client suppose दूसरे देश में ने की अमेरिका में तो अमेरिका में आपको उनके morning में email भेजना है तो आप यहां से आज शाम को schedule करके रखोगे उनका जो morning जब होगा तो उनको email automatically hit होगा अगर अपने वो time properly schedule करक आपको दिखाता हूँ तो मुझे बेजना है specific email specific date or time पे तो मैंने यहां पे compose button पे अल्री क्लिक किया है compose button पे क्लिक करके मैंने email भी लिख दिया email address subject और कुछ यहां पे email के अंदर content डाल दिये अब मैं यहां पे send button पे नहीं क्लिक करूँगा क्योंकि मुझे यह बेजना है कल सुबर 7 बज़े यहां पे specific date और time पे बेजना है तो मैं यहां पे drop down arrow जो दिखाई दे रहा है यहां पे click करूँगा दोस्तों और यहां पे schedule sent नाम का एक option आपको मिल जाएगा इसकी उपर आप click कीजी है जैसे आप click करोगे यहां पे कुछ predefined time और दे देगा भी मैंने last कभ schedule किया था वो भी दिखाए दे रहा है this morning, this afternoon, Monday morning कब आपको करना है right so pick date and time में जाकर आप खुद customize date और time select कर सकते हैं जैसे मुझे 7 तारीक को 7 4 a.m को भीजना है या पिर कुछ और अलग timing भीजना है तो यहां पे मैं time भी select कर सकता और type कर सकता है basically तो यहां पे अलग लग date द यह बता रहा है और इसे आपको cancel कर देना है तो यहां पे cancel send button है यहां से आप cancel भी कर सकते है इस तरह से email आप schedule कर सकते है दोस्तों दोस्तों आपको एक important email बेजना है और अपने email proper लिखा है आपने check भी किया कि proper है सब कुछ proper है और आपने send button पे click किया और तभी आपको पता इन बटन पे खिलिक किया है तो इमेल को आप Ando भी कर सकते है जिया यहा पे भी Ando-Pandoo होता है Ando-Pandoo नहीं स्वरी Ando-Redo यहापे भी आप Ando कर सकते है जो भी भी भेजी के चीज़़े उसे आप Ando कर सकते है और वापिस आपने inbox में उसे ले सकते हैं मतलब वापिस उस email को ले सकते हैं कैसे लेना है अगर आप नहीं जानते हैं तो practically मैं आपको दिखाता हूना undo email कैसे करते हैं Gmail का यह best feature अभी आपने एक email लिखा proper लिखा आपको ऐसा लगता है आपने प्रॉपर लिखा और आपने यहां पे send button पे click कर दिया जैसे send button पे click कि आपको याद आए कि आपको याद आए कि subject में यन तो रहे गया instruction में तो यहां पे देखिए bottom corner में आपको एक undo button आ रहा है undo button यहां पे आप click किजिए जैसे आप undo button पे click करोगे यह mail उसके inbox में नहीं जाएगा आपकी inbox में दुबारा वापीज आ जाएगा undo button यहां पे भी undo दिया गया है basically यहां पे मेरा यन रहे गया था मैं इसे correct करूँगा और फिर यहां पे send button पे click करूँगा जैसे मैं send button पे जब कभी भी click करूँगा तो यहां पे left bottom corner में आपको एक undo button मिलेगा दोस्तों तो इससे आप email undo कर सकते हैं लेकिन यहां पे यह button यह जो option है basically undo का यह मेरे पास ज़्यादा seconds रुक रहा है आपके पास 5 seconds ही रुकेगा क्योंकि यह default 5 seconds ही रहता है Gmail आपको 5 seconds ही रहता है अभी देखिए अभी तक है मेरे पास यह तो यहां पे मैं undo करूँगा तो यह दुबारा यहां पे आ जाएगा तो यह मैंने ज़्यादा time कैसे किया यह भी बता देता हूँ setting में आपको जाना है उपर दिखा दे रहा है setting यह मैं close कर देता हूँ यहां पे देखिए settings में जाना है सब हम अलग-अलग settings सीख रहे है see all settings में जाएंगे और see all settings में जाकर यहां पे आप देख सकते हैं undo send करके एक option आपको directly सामने मिल जाएगा यह देखिए focus कर दो undo send मैंने इसे रखा है 30 seconds आप इसे 5 seconds default भी रख सकते हैं यह default 5 seconds ही रहता है तो आप यहां पे चाहिए तो बड़ा सकते हैं कम कर सकते हैं max आपको 30 दिया है minimum आपको 5 दिया है तो जैसे भी आप रखना चाहते है undo send यहां पे रखिए और फिर यहां पे नीचे आकर save button पे click करना ना भूलिए save changes जैसे आप इसे save करोगे यह changes अप इफेक्ट में आएगा और इसका क्या use है मैंने आपको बता दिया tips no.4 में मैं आपको बताओ कि gmail पे आपका ज़्यादा काम है तो आपको gmail का dark theme on करना चाहिए जिससे आप gmail पे अगर घंटों भी काम कर रहे है तो आपके आखों पे एफेक्ट नहीं आएगा जादा तो dark theme कैसे अक्टिविट करना है चलिए practically देखते हैं तो आपका gmail पे बहुत काम होता है तो आप dark theme कैसे apply करेंगे यहाँ पे देखिए setting में दुबार आपको यह setting में आना है hiện Suspre look on the settings करके option मिलेगा तो आपको themes करके लाज़ में एक option मिलेगा items यहाँ पे आप क्लिक करेंजिए set theme पे आपको click करना होगा all right सारे options सामने सामने आपको मिल जाते और शार्सिए इस पे click करोगे नीचे आप स्क्रोल करोगे तो यहाँ पे आपको dark theme करके option मिल जाएगा यह देखिए यह default theme है आपका website में और यह dark theme पे आप क्लिक करोगे यह dark theme में यहाँ पे apply हो रहा है आप चाहिए तो रखिए नहीं चाहिए तो आप इसे दुबारा default theme पे क्लिक करके save कर सकते हैं तो इस तरह से dark theme में यहाँ पे आप apply कर सकते हैं tips no 5 में मैं आपको बताओ कि आपकी एरिया में internet का problem है internet कभी डाउन हो जाता है तो ऐसे में आपको पुरानी email सा अगर read करने तो आप gmail को offline mode में भी इस्तमाल कर सकते हैं जिहां जो पुरानी email है आप उसे offline में भी देख सकते हैं कैसे देखना है gmail के अंदर देखते स्क्रीन के पर तो भाई अभी आपके पास internet नहीं हो सकता है कभी-कभी आपको लगता है तो भी आपके पास जो email आ चुके है उनको आप access कर पाए जो नए है वो तो नहीं है आएंगे आपको से internet का निट होगा तब ही आएंगे लेकिन जो अभी email आपके पास है पड़े होए यह सारे के सारे आप access कर पाएंगे उसके लिए करना क्या है आपको यहाँ पे settings में दुबारा चले जाना है settings में आना है यहाँ पे see all settings options आपको मिल जाता है यहाँ पे click कीजिए see all settings के अंदर offline करके एक option मिलेगा themes के बैजुमी यह देखिए यहाँ पे offline बटन पर में click करूंगा enable offline email करके option यहाँ पे मिल जाता है इस पे आपको check करना होगा यह check कीजिए check करते ही वो बताएगा कि कितन दिन के mail आपको रखने है store last 30 days के रखने है last 90 days के last 7 days के यहाँ पे चूज कर सकते है according to your requirement आप यहाँ पे चूज कीजिए साथ में आप attachment भी चाते है क्या मतलब उस email में अगर किसी ने file भीजिए तो वो भी साथ में download होगी क्या चाते है तो यह check कीजिए यह नहीं चाते है त अगर आपने on किया है तो यह सेटिंग करके आप इंटरनेट बंद रहेगा तो भी आप आपकी email को access कर सकते हैं यह setting अगर आपने on किया है तो यह setting on करना मत भूलेगा पहले दोस्तों मैं हमेंशा कहता हूँ कि computer पे smart work करना है तो keyboard का जादा स्यादा इस्तमाल करो तो आप Gmail में भी keyboard का इस्तमाल कर सकते हैं और keyboard की shortcut keys use कर सकते हैं और keyboard की shortcut keys इसे मैं practically दिखाऊंगा लेकिन एक important information मैं बताऊंगा कि recently मैंने keyboard की उपर एक complete वीडियो बनाया था जहापे keyboard की A to Z shortcut keys मैंने explain की थी 104 keys का क्या use होता है practically हरे key को मैंने दबा दबा के बताया था तो उसका वीडियो उपर i button पर आपको मिल जाएगा या पर description में भी मैंने link दी ह आपके लिए की keyboard की सारी keys हम कैसे इस्तमाल करते है फिलाल तो हम Gmail के अंदर keyboard shortcuts कैसे enable करेंगी यह practically screen पर देखते हैं यहां पर दिखाएगा कि बाई कि किया shortcuts की है, undo कि रिडु के है, redo के लिए, previous navigation के लिए, next navigation के लिए, बहुत सारी shortcut keys यहापि आपको दिखाए देर रहे है और यह सारी shortcut keys यह इपर डुबल्ट रहती है उसके अलावा और advanced shortcut keys अगर आपको चयुए तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है नीचे एक Enable बटन जिस पे आप Enable करते ही यह वाली shortcut keys नीचे जो दिखाई दे रहे हैं यह भी Enable हो जाएगी जिससे आपको आपका email आप keyboard पे access कर सकते हैं आपका email पूरा पूरा keyboard पे access मिलेगा दोस्तो Shift question mark भूलिएगा नहीं कीबोर्ड से access करने के लिए पहले यह shortcut keys तो आपको देखनी पड़ेगी ना Tips number 7 में मैं आपको बताओ कि अगर आपके बाद email में बहुत सारे unread emails है और अभी आपको सबको read करना एक एक करके तो एक एक open करोगे फिर back करोगे time जाएगा तो आप reading pin open कर लो कैसे करना है देखते स्क्रीन के पर तो दोस्तों अगर मुझे fast email पढ़ने हैं जैसे मैं ये email पढ़ना चाहता हूँ जो भी email मैं open करता हूँ तो ये open करने के बाद ये पढ़ लिया मैंने तो मुझे यहाँ पर back button पे click करना पढ़ रहा है next email पढ़ने के लिए तो ऐसे एक एक करके मुझे back button पे दुबारा click करन पढ़ना पढ़ेगा इससे अच्छा अगर मैं reading pen on कर लो तो reading pen यहाँ पर right side में आ जाता है जो कि मेरे case में अभी यहाँ पर enable नहीं है तो आपकी case में भी नहीं है suppose तो आप जाएंगे settings के अंदर दिखिए ध्यान से फिर से एक और setting हम सीख रहे है settings में जाना है see all settings में दु करना इस बार inbox में जब आप click करोगे तो यहाँ पर नीचे एक option मिल जाता है आपको enable reading pen यह options को आप check किजिए यह आपको पूछेगा कि आपको right inbox रखना है below inbox रखना है reading pen directly default यह on हो जाएगा लेकिन मैं no split रख देता हूँ और save changes button पर click कर देता हूँ अब मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि यहाँ पर मुझे reading pen का option चाहिए था अब देखिए reading pen का option आ चुका है जैसे मैं इस पर click करूंगा तो एक reading pen right side में आ चुका है अब जो भी email मुझे पढ़ना है मैं ऐसे quickly उस email के अंदर के content देख सकता हूँ एक जलक मार सकता हूँ right इस तरह से मैं click करके in emails को य email id आप बना सकते हैं Gmail के अंदर user friendly email id मतलब जो existing email id उसे थोड़ा सा customize भी कर सकते हैं उसमें कुछ चीज़ा add भी कर सकते हैं कैसे देखते स्क्रीन के उपर तो Gmail में email भी customize कर सकते हैं किस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर आपको email id दिखाई दे रहा है learn more 7020 और मैं क्या करना चाहता हूँ यह पढ़ने के लिए थोड़ा सा difficult लग रहा है तो मैं learn के आगे dot add कर रहा हूँ more के आगे भी dot add कर रहा हूँ तो इससे क्या होग बस मैंने यहाँ पर बढ़ने के लिए आसान हो इसलिए मैंने क्या किया इसमें dot add कर दिया है या फिर इस email id में कुछ आप इस तरह से भी कर सकते हैं जैसे यह dot मैं हटा देता हूँ और यहाँ पर मैं plus add करके जैसे यह मेरा email है तो मैं मेरा नाम भी आगे add करना चाहता हूँ तो plus के बाद के जो भी characters आप add कर रहे हैं यहाँ पर यह पर इगनोर हो रहे हैं याद रखिए plus के बाद के बाद के बाद के गरेक्टर सारे इगनोर हो जाते हैं यह email id वही है learn more 7020 लेकिन plus के बाद आपने लिखे होगे character इगनोर हो जाते हैं जैसे example के लिए मैं क्या करता email के उपर एक email send करके देखता हूँ यह email बैसिकली है और copy paste कर देता हूँ मैं इसे और यहाँ पर मैं hello subject लिक देता हूँ देखते हैं यह email आ रहे की नहीं आ रहे send बटन पर मैं click करता हूँ तो जैसी यहाँ पर मैं inbox में आके देखूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते ही व consider किया जा रहा है Gmail की तरप से अब dot add करोगे तो भी तो इस तरह से email आप कस्टमाइज कर सकते हैं यह filter के लिए भी easy होगा अगर मुझे core space related email फिल्टर करने तो मैं फिल्टर भी लगा सकता हूँ यहाँ पर फिल्टर लगा कि उस particular plus की बात का जो नाम add किया है उससे भी filter किया स्टार को भी अलग-अलग color में आप वहाँ पर highlight कर सकते हैं कि आपको पता है नहीं पता है तो multiple star के से highlight करने मैं आपको screen पर दिखाता हूँ तो अभी हम star से messages organize कर सकते हैं usually हम क्या करते हैं यहाँ पर click करके single यह एक ही star देते हो दुबारा click करेंगे तो यह uncheck हो जाता है और इसके अंदर नीचे स्क्रोल करके यहाँ पर आपको मिल जाएगा यह option stars का यह देखिए star में आपको कितने star चाहिए आप एक-एक star को click करके drop करके उपर रख सकते हैं या फिर four star direct click करोगे तो यह default आएगा और star करेंगे तो पूरे-पूरे star आ जाएंगे जितने star आप र पर फेसे ख्ली करूंगा यह देखिए पहले ख्ली करूंगा तो यह default star आ रहा है फिर एक और ऐगर ख्लीक करेंगे तो आगे green tick वाला आ जाएगा इस तरह से आप अलग-अलग star को यहाँ पर लगा सकते अलग-अलग mark यहाँ पर लगा सकते और यह सारी सरी चीज़े आपको जब star पे आप क्लिक करोगे सारी email यहाँ पे दिखाई देंगे एक साथ दिखाई दे रहा है जितने आपने email को star किया है वो email यहाँ पे आपको दिखाई देंगे राइट इंट्रेस्टिंग है यह भी चेक कीजिएगा ज़रूर यहाँ पे नीचे जनरल में ही याद रखिए जनरल में नीचे स्कोल कर लेना है और आपको यहाँ पे options मिल जाएगा signature का यह दिखिए और create new आ रहा है क्योंकि हम पहली बार इसे इस्तमाल कर रहे है create new पे क्लिक करेंगे signature का एक नाम दे देंगे आपको जो भी नाम देना है जैसे मैं यहाँ पे नाम देना चाहूंगा learn more pro okay so create button पे क्लिक कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे आपको signature details एड़ करनी है भई सपोज आप एड़ कर रहे हो जैसे मेरा ही signature में बना रहा हूँ तो अपना नाम एड़ कीजिए आपका designation भी आड़ कीजिए यहाँ पर designation एड़ कर सकते हैं आपके contact details एड़ कीजिए मोबाइल नमबर और और आप यहाँ पर लोगों भी एड़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए यह अपलोड कर सकते हैं जैसे मैं यहाँ फिलाल कोर्स पर लोगो एड़ कर रहा हूँ तो यहाँ पर लोगो आ चुका है and you can manage the size also यहाँ पर दिखिए large medium small size में यहाँ पर रख देता हो इसका तो यहाँ पर आप लोगो भी एड़ कर सकते हैं इसको चाहिए तो आप बोल्ड करके रख सकते हैं थोड़ा सा है ना इसमें अलग अलग formatting's आप address कर सकते हैं यहाँ पर align में adjust कर सकते हैं चाहिए औरThr में राइट में चाहिए यहाँ आप इधी गई है आप font भी बदल나 है आपको पर और वहाँ पे आपको पहले सिगनेचर मिलेगी जनरल के अंदर ही नीचे आप स्क्रोल करोगे और एक सिगनेचर करने के लिए option मिल रहा है create new पे क्लिक कीजिए दुबारा सिगनेचर आप किसका बना रहे हो अभी मैं इस बार बना रहा हूँ कोर्स पे के लिए सिगनेचर यह अपना नया ब्रेंड है जल्दी लाँच हो रहा है कोर्स पे तो यहां पे मैंने इसके लिए सिगनेचर बनाना चाहा है तो इसमें मैं नाम देता हूं सब्समेंने नाम दिया हमारे manager साब का bushan bere, okay, so bushan bere, यहाँ पर नाम दे दिया then coursepay.com वगएरा website का address वगएरा और manager वगएरा आप लिख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से मैंने इसे लिख दिया right, अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, again formatting वगएरा करनी है, तो again select this and यहाँ पर bold करो, इसमें भी image वगएरा अड़ कर सकते हैं और इसे भी आप save कर सकते हैं, अभी signature का use कैसे करेंगे हम, तो यहाँ पर मैं जब compose button पर click करूंगा, तो नीचे यहाँ पर दिखाई देगा signature का option insert signature, right, insert signature पर click करके आप, यहाँ पर no signature दिखाई दे रहा है, close page का रखना चाते है learn more, pro का रखना चाते है, आप जिसका भी signature रखना चाते है, आप यहाँ पर click कीजिए देखिए, ओ signature यहाँ पर properly add हो रहा है यहाँ से भी आप manage signature में जा सकते है directly, और manage signature में जाकर नीचे देखिए, manage signature पर जाकर यहाँ पर select करके, जो भी signature आप यहाँ पर edit करना चाते है, आप edit कर सकते है delete करना चाते है, delete कर सकते है और साथी में, यहाँ पर आपको यह signature नए email के लिए default set करना है, तो कुन सा set करना है जैसे यह नए email के लिए set करना है मतलब कोई नया user है, तो उसको ये signature चला जाए और जो पुराना user है, उसके लिए ये signature रहे है, right? पुराना user मतलब जो पूरना, हमारे पास पहले से उसका mail आया है, तो उसको automatically reply में ये वाला signature चला जाए ये वाला signature नए user के लिए जाए है, तो ये आप यहां से set कर सकते हैं, तो उसके बाद यह set करने के बाद आपको यह save जरूर करना पड़ेगा, save changes करने के बाद जब मैं compose पर click करूँगा, इस बार देखिए, यह signature by default आ जाएगा, क्योंकि मैंने नए email के लिए यहां पर set किया है, और जब मैं किसी भी email के reply पर click करूँगा तो यहां पर जो reply के अंदर signature आ रहा है, यहां पर click करके देखिए, यह portion का आ रहा है, right, मतलब यह course पर वाला signature आ रहा है, यहां पर spelling मैंने घलत लिख दिए, यहां पर e रह गया, okay, यहां पर add करके मतलब नहीं हो, signature में जाकर edit करना पड़ेगा आपको, तो basically आपको करना क्य समझ मैं होगा कि signature आप multiple कैसे apply कर सकते हैं, उन्हें particular कैसे set कर सकते हैं, कैसे हम signature में images वगर add कर सकते हैं, यह सारी चीज़े मैंने आपको बताए, थोड़ा सा pro level पर signature यूज़ करना भी आप समझ गए होंगे दोस्तों, यह थी tips no.10, अब बढ़ेंगे आखरी tips की उपर tips no.11 क लेकिन सबसे पहले हैं, एक important information बताना चाहूंगा, अगर आपको अब तक का वीडियो पसंद है, तो like जरूर कीजिए, यह मेरे लिए important information है, like कीजिए, share कीजिए, और comment कीजिए, अगर आप मेरे channel की care करते हो, तो आप जरूर share कीजिए, फिलाल तो मैं आपको एक और चीज़ सकते हैं, और master बन सकते हैं, definitely बनोगे, घर बैटे बैटे, कम पीज में ISO certified courses, फिलाल तो अपने topic की तरफ बढ़ते हैं, जो कि यह tips number 11, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ, कि अगर आप vacation पे जाते हो, और आपको लगता है, कि भई, मैं vacation पे जाने के पाद जितने भी email आ के से करना है, practically देखते है, screen के उपा, तो भई, आप गए हो छुटी पे, और आपको करना है, यहाँ पे अभी आपकी email पे auto reply, मतलब vacation responder, छुटी पे जाने के बाद, तो settings में जाओ, और see all settings में जाओ, वही general में आपको नीचे scroll करना है, और आपको एक option मिलेगा, vacation responder, यहाँ आपके नीचे दीखे, vacation responder आ चुका है, मैं इसे zoom करता हूँ, दिखाता हूँ, vacation responder में आप, जैसे यहाँ पे on button पे click करोगे, तो पूछ रहा है, कि भई, कब से जा रहे हो, छुटी पे डाल दो, मैं नो तारिक से जा रहा हूँ, first day, नो तारिक, last day अगर आप नही mention करना चाह जाएगा, जब आप वापीस आओगे, gmail पे, login करोगे तो, और last day भी आपका fix है, तो आपके last day भी decide कर सकते है, यहाँ पे subject डाल सकते हैं, यहाँ चुटी पे, I am on vacation, subject डाल दीजे, और यहाँ पे, I will revert back, वगरा वगरा, I am on vacation, I will revert back, after few days, लगे, ऐसा कुछ भी आप लिख response to people in my contacts, उनको ही भेजो, जो मेरे contacts में है, मतलब, जो already save है, जिनके emails मेरे contacts में add है, उनी को यह reply जाएगा, और नए वालों को नहीं जाएगा, लेकिन सब को जाना है, मतलब सब को भेजना है, तो save changes कर लो, यहाँ पे, आपको लगता है, सब को जाना चाहिए, तो save changes, आप ज सकते, contact के लिए, अगर आप चाहते हैं, तो see all settings में जाकर आपको फिर से यहाँ पर आकर, जैसे आप चुटी पर वापीस आओगे, तो यहाँ पर vacation responder आप turn off कर सकते है, यहाँ पर आई है, और उसको बंद करने के लिए, यहाँ पर vacation responder बंद कर दीजिए, right, save changes, तो इस तरह से आप यह vacation responder use कर सकते हैं, दोस्तो, so कैसे लगी दोस्तो आपको इस email की 11 tips, तो 11 tips पसंद है, तो आपने already like किया होगा, share किया होगा, comment किया होगा, मेरे जितने भी channel है, complete technology के अलवा, description में मैंने channel के link दीए, website के link दीए, सारी link है, check कर लेना, मिलता हूँ, अगले video के अंदर, लिखते रहो, सीखाते रहो, बाइबाइ,